Hello friends, welcome to GATE Excellence. Friends, design and analysis of algorithm की इस वीडियो सीरीज में फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है matrix chain multiplication. Okay, matrix chain multiplication. Okay, so friends matrix chain जो है मल्टीप्लिकेशन बेसिकली क्या है, इसका बेसिक फंडा क्या है वो मैं आपको कुछ बताऊंगा। उसके बाद में हम एग्जांपल के थ्रू एक सॉल्व करेंगे कि कैसे हम जो है इस जो प्रॉब्लम है इसका हम सॉल्यूशन कर सकते हैं। Okay, so first of all friends, what is a matrix multiplication? Let's say हमारे पास में दो मैट्रिक्स हैं, मैट्रिक्स ए और matrix B. Now friends we have to multiply these matrices. हमें इस मैट्रिक्स का क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो इस मैट्रिक्स का जो ऑर्डर है वो क्या है, एक मैट्रिक्स का ऑर्डर है P by Q और एक मैट्रिक्स का ऑर्डर है Q by R. Okay, आपको पता होगा कि मैट्रिक्स के मल्टीप्लिकेशन के लिए नॉर्मली कंडीशन क्या होती है कि जैसे मान लीजिए ये एक मैट्रिक्स है A और नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स क्या है आर वन सी वन, और एक मैट्रिक्स है B, इसके नंबर ऑफ रोज और कॉलम्स क्या है R two C two. If we want to multiply these matrices, then the number of column from the matrix A and the row of the second matrix are equal. ठीक है, अगर ये दोनों इक्वल हैं तो ही मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन हो सकता है और फाइनल जो ऑर्डर होगा इस मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का वो क्या होगा, आर वन सी टू। ठीक है, तो इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो है मैंने क्या लिखा है कि दोनों मैट्रिक्स में जो ये Q है और ये Q है, इस दोनों की वैल्यू क्या होगी, बराबर होगी, तभी फाइनली मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन होगा और जो ऑर्डर आएगा इस मैट्रिक्स का वो क्या होगा, पी क्यू आर। ठीक है, पी क्यू आर। ओके, कुछ पॉइंट्स जो है वो मैं आपके साथ में डिस्कस करता हूं, फिर हम देखेंगे कि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन या matrix chain multiplication क्या है। ठीक है, first of all friends, A B जो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन है is not is equal to the B A. A B is not equal to the B A, ये प्रॉपर्टी यहाँ पे अप्लाई नहीं होती है, बल्कि प्रॉपर्टी क्या अप्लाई होती है friends, associative. Friends matrix multiplication के लिए प्रॉपर्टी क्या अप्लाई होती है, associative. Associative property says if the multiplication of Q R is P and P Q is R, both are same. ठीक है, तो ये जो है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी यहाँ पे अप्लाई होती है। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के लिए ट्रू है, but A B is not equal to B A. Now friends, what is a chain? यहाँ पर चेन क्या है? A chain of matrices is a sequence of matrices like A1, A2, A3 up to the AN. और इन A1, A2, A3 matrices का क्या होगा, कुछ पर्टिकुलर ऑर्डर होगा। कोई मैट्रिक्स टू बाई थ्री की हो सकती है, कोई फाइव बाई फोर की हो सकती है, कोई टेन बाई इलेवन की हो सकती है, कोई भी ऑर्डर की यहाँ पे मैट्रिसेस हो सकती है। और हमारे पास में क्या है, उन सारी मैट्रिसेस की क्या है, चेन है। उन सारी मैट्रिसेस की क्या है फ्रेंड्स, चेन है। Okay, now friends what we have to do, हमें करना क्या है friends, we need to find a parenthesization sequence.
ठीक है, हमें क्या करना है कि जितने भी हमारे पास में इन मैट्रिसेस की जो चेन है, ठीक है, हमें उनका क्या करना है, एक पैरेंथाइजेशन सीक्वेंस निकालना है। किस लिए? Such that the number of operation performed is minimized, कि जो टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशन जो परफॉर्म्ड होंगे वो क्या हो, मिनिमाइज्ड हो, सबसे मिनिमम हो। ठीक है, तो इसलिए मैंने आपको बताया कि आपको किस ऑर्डर में मल्टीप्लिकेशन करना है वो ज़रूरी है। लेट्स से आपने कहा कि पैरेंथाइजेशन सीक्वेंस मान लीजिए कुछ इस तरह का हो सकता है। मेरे पास में लेट्स से चार मैट्रिक्स हैं, पहले मैंने जो है इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, फिर इसको मल्टीप्लाई किया और लास्ट में इसको मल्टीप्लाई किया। ये एक पैरेंथाइजेशन सीक्वेंस हो गया। ठीक है, कुछ पैरेंथाइजेशन सीक्वेंस ये भी हो सकता है, बहुत सारी पॉसिबिलिटी हो सकती है। ठीक है, मान लीजिए पहले मैंने इस दोनों को मल्टीप्लाई किया, फिर इन दोनों को किया और लास्ट में इन दोनों को किया। ऐसे कितने ही पैरेंथाइजेशन सीक्वेंस हो सकते हैं। हमें क्या करना है फ्रेंड्स कि एक ऐसा पैरेंथाइजेशन सीक्वेंस निकालना है जिसमें नंबर ऑफ ऑपरेशंस क्या हो, सबसे मिनिमम हो, सबसे मिनिमाइज्ड हो। ठीक है, that is the problem definition related to the a matrix chain multiplication. ठीक है, समझ में आया आपको कि हमें matrix chain multiplication में करना क्या है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन की हेल्प से जो है सॉल्व कराते हैं कि किस तरह से matrix chain multiplication को आप सॉल्व करेंगे। एक सूडो कोड बताऊंगा, सूडो कोड की हेल्प से ही ये हमारे जो मैट्रिक्स चेन की जो मल्टीप्लिकेशन की जो प्रॉब्लम है ये हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, this is the basic funda for the matrix chain multiplication. Okay, now friends एक क्वेश्चन आपके सामने है जिसको हमें सॉल्व करना है। What is the question? A matrix chain is described by this 10, 5, 50, 1 and 20। ठीक है, find a parenthesization order for matrix multiplication. हमें क्या करना है फ्रेंड्स, एक ऐसा पैरेंथाइजेशन ऑर्डर पता करना है जिसमें नंबर ऑफ ऑपरेशंस क्या हो, मिनिमम हो। ठीक है, तो आपने जो है हमें चेन दे रखी है बेसिकली, तो चेन को हमें बनाना है। फर्स्ट चेन क्या होगी, जो पहली जो मैट्रिक्स होगी वो क्या होगी, टेन इंटू फाइव की ऑर्डर होगी। सेकंड जो चेन होगी, ऑब्वियस सी बात है कि फर्स्ट मैट्रिक्स का जो कॉलम होगा और सेकंड मैट्रिक्स का जो रो होगा वो दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। इसलिए सेकंड मैट्रिक्स का जो ऑर्डर क्या होगा, फाइव, यहाँ पे कॉमन रहेगा, इस सेकंड मैट्रिक्स में भी कॉमन रहेगा, तो नेक्स्ट मैट्रिक्स का जो ऑर्डर होगा वो क्या हो जाएगा, फाइव इंटू फिफ्टी। इसी तरह से फ्रेंड्स थर्ड जो मैट्रिक्स के उसका ऑर्डर क्या होगा, fifty into one. Fourth matrix का ऑर्डर क्या होगा, वन इंटू ट्वेंटी। आगे कोई चेंज नहीं है इसलिए हम इसको यहीं पे लिखेंगे। ठीक है, and we call this matrix is like A one, A two, A three and A four. ठीक है, चार मैट्रिक्स हैं, उसके अकॉर्डिंग जो है हमने यहाँ पर एक मैट्रिक्स बना ली है। ओके, और this basically first starting with जो चेन हमें दे रखी है उसको हम पी जीरो से डिनोट करेंगे और पी जो लास्ट जो चेन दे रखी है उसको हम लेके जाएंगे। तो ये जो ऑर्डर बना P one, P zero, P one, P two, P three, P four, ठीक है, ये इस तरह से आपको डिनोट करना है क्योंकि ये वैल्यूज हमें आगे सूडो कोड में काम आएंगी। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको the most important Pseudo code for matrix multiplication क्या है वो आपके सामने है, ठीक है। आपको ये ध्यान में रखना है, अगर ये सूडो कोड आपको ध्यान में नहीं होगा तो आप इस तरह की प्रॉब्लम्स जो हैं सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो सूडो कोड क्या है, A of I J, particular ith and jth position, if I and J are equal then put zero. तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो डायगोनल है, जहाँ पे आई और जे की वैल्यू क्या है, दोनों इक्वल हैं, particular A I and A J both are equal, then diagonal पूरा क्या हो जाएगा यहाँ पे, जीरो हो जाएगा। इस मैट्रिक्स का डायगोनल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और नेक्स्ट जो दूसरा जो कंडीशन है उसमें क्या है कि आई जो है वो क्या होना चाहिए, जे से छोटा होना चाहिए, आई लेस देन जे। तो इसका मतलब क्या हो गया फ्रेंड्स कि जो हम इस मैट्रिक्स में जो वैल्यूज जो फिल करेंगे वो इस मैट्रिक्स के सिंपल अपर पार्ट में ही फिल करेंगे, लोअर पार्ट का कोई काम नहीं है, यहाँ पर कुछ वैल्यूज नहीं आएंगी। हमें क्या करना है, simple A A one A two A one A three A four A one A four then A two A three A two A four और ए थ्री ए फोर, इनकी ही वैल्यूज हमें कैलकुलेट करनी है, नीचे वाले की वैल्यूज हमें कैलकुलेट नहीं करनी है according to the pseudo code of the matrix multiplication, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स फॉर्मूला क्या है, minimum of M I K, K plus one J, P I minus one P K P J, such that I less than equal to K less than J. Now friends इस फॉर्मूले को इंप्लीमेंट कैसा करना है वो मैं आपको अभी सिखा देता हूँ, okay. So first of all friends हमें क्या करना है, आ, हमें इन सारे जो फिलअप्स हैं इनको फिल करना है, ठीक है। तो देखिए आप, मेरा एक सजेशन है आपको कि जब कभी भी आप मैट्रिक्स चेंज से रिलेटेड क्वेश्चन करें तो जो सॉल्यूशन है कभी भी आप ऐसे लीनियर ना करें, ठीक है, like A one A two A one A three A one A four, ऐसे कभी मत करना। हमेशा जो सॉल्यूशन है इसका डायगोनल वाइज डायगोनल करना। जैसे आपने पहले डायगोनल किया, अब नेक्स्ट डायगोनल, फिर उससे अपर, फिर उससे अपर, देन लास्ट वैल्यू। आप इस तरह से करना, क्यों करना इसका रीज़न आपको अभी पता लग जाएगा। जैसे फर्स्ट इसको मैं फिल करता हूँ A one A two, A one cross A two की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो मैट्रिक्स में जो आई एथ और जे एथ जो पोजीशन है इनके बीच में डिफरेंस एक ही है। और जब डिफरेंस एक ही है, जब डिफरेंस एक ही है तो डायरेक्ट इसका आप सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। लाइक ए वन की वैल्यू क्या है टेन इंटू फाइव और ए टू की वैल्यू क्या है फाइव इंटू फिफ्टी, तो फाइव तो कॉमन है तो फिफ्टी आ जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसी तरह से friends A two A three, A two A three की वैल्यू क्या होगी फाइव इंटू फिफ्टी इंटू वन, ठीक है। Then A three A four की वैल्यू क्या होगी friends, A three A four की वैल्यू होगी fifty into one into twenty.
ये जो है डायरेक्ट हमने अप्लाई कर लिया वन टू और थ्री के लिए। कब? जब दोनों में आई और जे में डिफरेंस क्या हो, ओनली वन हो, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम फिल करेंगे फ्रेंड्स, इसका जो भी आंसर आएगा वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो भी इन तीनों का आंसर था वो मैंने यहाँ पे लिख चुका हूँ और एक जो डायगोनल है, जो मेन डायगोनल के जो अपर वाला डायगोनल है, ये हम क्या कर चुके हैं, फिल कर चुके हैं, ठीक है। तो 250 और इसकी वैल्यू क्या आएगी, 1000, ओके। ये हो गया क्लियर। और अब यहाँ से क्या करना है फ्रेंड्स, एक और मैट्रिक्स मैंने बनाई है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। This one is the second matrix, this is for the kth matrix और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है वो मैं आपको भी बताता हूँ। फ्रेंड्स क्वेश्चन में हमें क्या कहा गया है कि नंबर ऑफ जो सॉरी पैरेंथाइजेशन जो ऑर्डर है वो हमें निकालना है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं कि एक तो जो पैरेंथाइजेशन ऑर्डर होगा वो क्या होगा, तो जो पैरेंथाइजेशन ऑर्डर आएगा फ्रेंड्स वो इस मैट्रिक्स से आएगा, इस मैट्रिक्स की हेल्प से आएगा। और सेकंड क्वेश्चन आपको अगर पूछ लें कि टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस कितने लगेंगे इन सारी मैट्रिक्स को सॉल्व करने के लिए, तो वो उसका आंसर आएगा इस मैट्रिक्स से, ठीक है। तो दोनों ही मैट्रिक्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। दिस वन अगर हमें ये पता करना हो कि टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस कितने लगेंगे, और ये मैट्रिक्स किस लिए काम आएगी कि total number of sorry parenthesization जो ऑर्डर होगा वो क्या होगा, अगर वो हमें निकालना है तो वो हम इस मैट्रिक्स से निकालेंगे, ठीक है। सो नाउ फ्रेंड्स अब मैं बात करता हूँ, ये मैंने मैट्रिक्स फिल कर ली। अब इसमें भी आप देख सकते हैं कि सिंपल आई और जे दोनों अगर इक्वल है तो इसमें क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, जीरो आ चुका है, ठीक है। और यहाँ पर के की वैल्यू फिल करनी है, हमें के की वैल्यू फिल करनी है, तो आप देखें जैसे वन कॉमा टू है तो आई की वैल्यू क्या हो गई वन और जे की वैल्यू क्या हो गई टू। सो इस इक्वेशन जो हमें दे रखी है I less than equal to K less than J, इसमें रखता हूं मैं one less than equal to K less than two, ठीक है। तो यहाँ पे पॉसिबल के की वैल्यूज क्या होगी फ्रेंड्स, पॉसिबल के की वैल्यू क्या होगी, के को हम सिंपल यहाँ पे वन रख सकते हैं और कुछ भी नहीं रख सकते हैं, क्योंकि अगर हमने टू रख दिया, अगर हमने टू रख दिया तो कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ए वन कॉमा टू में जो है के की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे वन, इसी तरह से टू कॉमा थ्री में टू होगी और थ्री कॉमा फोर में कितनी होगी, थ्री होगी। आ गया, ये के वाली भी मैट्रिक्स फुल हो गई और ये वाली भी मैट्रिक्स फुल हो गई। कैसे किया ये मैंने आपको समझा दिया। अब जो है मैं फिल करता हूं friends A one comma three, A one comma three की वैल्यू क्या होगी। Okay so friends A one comma three की हमें वैल्यू निकालनी है कि उसकी वैल्यू क्या होगी। तो आप देखें कैसे हम निकालेंगे। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है आई की वैल्यू कितनी है, वन है, जे की वैल्यू कितनी है, थ्री है, के की वैल्यू क्या होगी, के की वैल्यू क्या होगी, तो वो हम इस इक्वेशन से निकालेंगे, I less than equal to K less than J. तो मैं रखता हूँ यहाँ पे one less than equal to K और लेस देन थ्री।
तो आप यहाँ पे देखें k की पॉसिबल जो वैल्यूज है वो क्या क्या हो सकती है। अगर मैं k is equal to one रखूं, वन लेस देन थ्री, तब भी ये इक्वेशन ट्रू है, और k की वैल्यू मैं टू रखूं, k की वैल्यू फ्रेंड्स मैं टू रखूं, तब भी ये इक्वेशन क्या है, ट्रू है। तो k की यहाँ पे दो वैल्यूज होंगी, k is equal to one and k is equal to two, k is equal to one and k is equal to two. इसके लिए हमें जो है फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना है, सॉल्यूशन करना है, ठीक है। तो now friends अब आप देखें, अब हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, k की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, i और j की भी निकाल चुके हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला है मिनिमम, ठीक है, minimum, okay, minimum m of i comma k। पहले बार जो है मैं k is equal to one के लिए सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। दूसरी बार मैं किसके लिए सॉल्व करूंगा, k is equal to two के लिए, ठीक है। तो m of i comma k, m of i comma k, i क्या है वन, k की वैल्यू कितनी है यहाँ पर अब वन, ठीक है, plus m of k plus one, k की वैल्यू कितनी है वन, तो वन प्लस वन हो जाएगा टू, और j की वैल्यू है थ्री, ठीक है, plus p of i minus one, i की वैल्यू कितनी है zero, one, one minus one zero, into p of k that is one और p of j that is three, ठीक है। ये हो गया किसके लिए, k is equal to one के लिए। अब k is equal to two के लिए सॉल्व करता हूँ, ठीक है। So m of one comma two plus m of two comma नहीं थ्री कॉमा थ्री, ठीक है, plus p of zero, p of two and p of three, ठीक है, clear. So friends this one is our mth matrix जिसके लिए मैं सॉल्व कर रहा हूँ। सो वन कॉमा वन की वैल्यू क्या है आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी है, जीरो है, ठीक है, जीरो। टू कॉमा थ्री की वैल्यू कितनी है फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितनी, टू फिफ्टी है, plus P zero, P zero यहाँ से ten into P one five into P three one, ठीक है। ये हो गया किसके लिए, k is equal to one के लिए, ठीक है। Now one comma two, one comma two की देख सकते हैं कितनी है, two thousand five hundred plus three comma three, three comma three same है, आई और जे की वैल्यू, तो आंसर क्या आएगा जीरो, ठीक है, plus P zero into P two की वैल्यू कितनी है फिफ्टी इंटू वन, ये किसके लिए, k is equal to two के लिए, k is equal to two के लिए, ठीक है। अब जो है हमें इन दोनों में से जो मिनिमम जो वैल्यू आएगी वो हमें लेना है, और किस k की वैल्यू के लिए आएगी वो हमें देखना है, ठीक है। तो ये अब कोई काम का नहीं है, इसको हम जो है रफ कर देते हैं फ्रेंड्स। तो इसको सॉल्व करेंगे, zero plus two fifty और ये तो कितना हो जाएगा, मैं डायरेक्ट वैल्यू लिख देता हूँ यहाँ पे मिनिमम। नाउ फ्रेंड्स अब आप देखें कि इसको सॉल्व कर लिया, ठीक है, टू फिफ्टी और ये जो भी मल्टीप्लिकेशन है, देन इसका रिजल्ट कितना आएगा थ्री हंड्रेड, और यहाँ पे इसका रिजल्ट क्या आएगा थ्री थाउजेंड। दोनों में से मिनिमम वैल्यू कौन सी है फ्रेंड्स, थ्री हंड्रेड है। तो A one comma three, A one comma three की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री हंड्रेड, हमें तो मिनिमम लेना है। और ये किस के की वैल्यू के लिए आया है, k is equal to one के लिए आया है। किसके लिए आया है friends, k is equal to one के लिए आया है। तो सेम अब आपको क्या करना है, ए टू कॉमा फोर के लिए निकालना है और ए वन कॉमा फोर के लिए निकालना है, ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लास्ट हमने जो है ए वन कॉमा थ्री की वैल्यू निकाली थी और आपको मैंने कहा था कि ए टू कॉमा फोर और ए वन कॉमा फोर की वैल्यू ट्राई करें। तो A two comma four, A two comma four में जो है आई की वैल्यू टू हो गई, जे की वैल्यू हो गई फोर और के की वैल्यू क्या हो जाएगी टू एंड थ्री। तो टू एंड थ्री के लिए हमें सॉल्यूशन निकालना है। तो मैंने यहाँ पे इसका मिनिमम जो आएगा वो कितना आएगा, नंबर ऑफ ऑपरेशन थ्री फिफ्टी, और किस वैल्यू के लिए k is equal to three के लिए आएगा ये, ठीक है। इसी तरह से फ्रेंड्स आप ए वन कॉमा फोर के लिए निकालेंगे तो आई की वैल्यू हो जाएगी वन, के की वैल्यू हो जाएगी फोर और सॉरी यहाँ पे जे की वैल्यू हो जाएगी फोर और के की वैल्यू क्या हो जाएगी वन कॉमा टू कॉमा थ्री। तो एक बार आप k is equal to one के लिए निकालेंगे, एक बार आप k is equal to two के लिए निकालेंगे और एक बार आप k is equal to three के लिए निकालेंगे। तीन जो है वैल्यूज आएगी, उस सब में से जो मिनिमम जो वैल्यू होगी वो कितनी है फाइव हंड्रेड और, और फ्रेंड्स वो किसके लिए है, k is equal to three के लिए है। तो दोनों जो मैट्रिक्स है वो हमारी फुलफिल हो गई है, ठीक है। अब इसमें दो क्वेश्चन अराइज होते हैं। पहला क्वेश्चन, नंबर ऑफ ऑपरेशंस कितने लगेंगे, तो नंबर ऑफ ऑपरेशंस इतने लगेंगे, लास्ट जो हमारी डायगोनल की वैल्यू आएगी उतने नंबर ऑफ ऑपरेशंस लगेंगे। दूसरा क्वेश्चन कि उसका पेरेंथाइजेशन सीक्वेंस क्या होगा, कि हम किस ऑर्डर में मल्टीप्लिकेशन करें ताकि उसका जो पेरेंथाइजेशन जो सीक्वेंस है, उसका जो पेरेंथाइजेशन सीक्वेंस है वो ऑप्टिमम आए, नंबर ऑफ ऑपरेशंस क्या हो, मिनिमम हो, नंबर ऑफ ऑपरेशंस क्या हो, मिनिमम हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स उसके लिए एक और algorithm है जो हमें फॉलो करनी है, जो कि किसके लिए है, पेरेंथाइजेशन के लिए है। और उसमें ये वाली जो मैट्रिक्स है, केथ वाली जो मैट्रिक्स है, वैसे तो नीचे वाली वैल्यूज कुछ काम की नहीं है, केथ जो मैट्रिक्स है इस मैट्रिक्स की हेल्प से हम क्या करेंगे, इस जो चेंज जो है इसका पेरेंथाइजेशन ऑर्डर हम पता करेंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स इस algorithm का लास्ट स्टेप क्या है, हमें पेरेंथाइजेशन ऑर्डर निकालना है। टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस हम निकाल चुके हैं। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स कि पेरेंथाइजेशन ऑर्डर निकालना है। Okay, so friends parentization order के लिए मैंने यहाँ पर एक जो है algorithm लिखी है, algorithm आपको ध्यान में रखनी है। algorithm क्या है कि we have a matrix S of I comma J, ठीक है। If I and J both are equal then print A of I, ठीक है। Otherwise I and J are not equal then print the open parenthesis और recursively call this S of I.
S comma I comma S of I J and S comma S of I plus one plus S of I plus J I comma J and plus one comma J, ठीक है। ये हमें जो है रिकर्सिवली कॉल करना है। तो इसी algorithm को इस मैट्रिक्स की हेल्प से मैंने अप्लाई किया है, तो ये सीक्वेंस आया है। अब ये कैसे अप्लाई किया ये आप देखें कि आई और जे की वैल्यू तो अभी देखें आप कि लास्ट जो हमारी ऑप्टिमम वैल्यू आई थी वो किस पे आई थी, आई कॉमा फोर पे आई थी। तो आई की वैल्यू हो गई वन और जे की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पे चार हो गई है, ठीक है। आई की वैल्यू वन और जे की वैल्यू चार, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स आई और जे की वैल्यू तो इक्वल इक्वल है नहीं, तो हमें रिकर्सिवली कॉल करना पड़ेगा। एस आई की वैल्यू वन और वन कॉमा फोर की वैल्यू कितनी है वहाँ पे आप देखें तीन, तो एस वन थ्री ये आ गया, ठीक है। उसके बाद में फिर से एक रिकर्सिवली कॉल होगा, so S I comma J की वैल्यू कितनी है यहाँ पे थ्री, ठीक है। तो थ्री प्लस वन कितना हो जाएगा फोर, और जे की वैल्यू भी है फोर, तो S four four, S comma four comma four, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें कि S four comma four comma four, तो ये जो है आई और जे दोनों की वैल्यू इक्वल है। तो जब आई और जे दोनों की वैल्यू इक्वल हो तो आप यहाँ पे प्रिंट क्या करें, ए ऑफ आई, तो यहाँ पे मैंने ए ऑफ फोर प्रिंट कर दिया। इसी तरह से फ्रेंड्स यहाँ पर भी आप देखें कि ये अलग से सीक्वेंस है, तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा ए ऑफ वन, क्या आ जाएगा फ्रेंड्स ए ऑफ वन, ठीक है। तो एक्चुअली जो ऑर्डर जो है पहले जो है ये होगा, उसके बाद में इसको हम एक्सपांड करेंगे, तो इसको एक्सपांड किया जब मुझे ए टू और ए थ्री मिला तो इंटरनली पहले हम ए टू ए थ्री को कॉल करेंगे। उसके बाद में अगर मैं और इसको डिटेल में करना चाहूँ तो यहाँ पर फिर इसको हम कॉल करेंगे और लास्ट में हम इसको कॉल करेंगे, ठीक है। तो ये होगा इसका पैरेंथाइजेशन ऑर्डर। सिंपल सा है फ्रेंड्स, इसको रिकर्सिवली आपको एक्सपांड करना है। जब आई और जे की वैल्यू इक्वल आ जाए तो बस आपको वो मैट्रिक्स का लिखना है कि कौन सी ए वन है, कौन सी ए टू है, कौन सी ए थ्री है, ठीक है। तो ये हो गया इसका पैरेंथाइजेशन ऑर्डर और टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस मैंने आपको बता दिए कितने इसमें लगेंगे, ठीक है। So friends, this is the way that how we solve the uh, matrix chain multiplication problem. Okay, thank you so much for watching this video.